जय हिंद दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel पर FD यानी कि Fixed Deposit. अगर आप किसी भी बैंक के अंदर FD करवाने वाले हैं, चाहे आप दोस्तों किसी पोस्ट ऑफिस में करवाने वाले हैं या कोऑपरेटिव सोसाइटी में करवाने वाले हैं, तो आपको पता होगा Fixed Deposit जब भी करवाते हैं तब आपको यहाँ पे इंटरेस्ट मिलता है। इंटरेस्ट मिलता है तो ये आपकी Income होती है। जब भी Income होती है तो income tax डिपार्टमेंट का भी रोल आ जाता है। तो दस ऐसे इंपॉर्टेंट रूल आपको बताने वाले हैं जो income tax के पता होने जरूरी है दोस्तों। तो देर न करते हुए चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे दोस्तों FD बैंक में या पोस्ट ऑफिस में क्यों करवानी चाहिए। आपको पता होगा हमारे बुजुर्ग भी बोलते थे कोई एक्स्ट्रा पैसा पड़ा है तो इसकी बैंक में FD करवा लो, क्योंकि ये सेफ है, सिक्योर है और पॉपुलर इन्वेस्टमेंट का टूल है, क्योंकि हर कोई इसको जानता है, यहाँ पर पैसा लगाना उचित समझता है। लेकिन आपकी हार्ड अर्न मनी है दोस्तों, आपने बहुत ही खून पसीने से पैसा कमाया है, आपकी मेहनत का पैसा है, तो अगर आपको रूल नहीं पता होगा तो कहीं पर आपको नुकसान ना हो जाए। तो आपको ये रूल्स हैं FD के, वो जान लेने बहुत जरूरी है। उसके बाद ही आपको FD की इन्वेस्टमेंट कर लेनी है। तो सबसे पहले दोस्तों आपको लिमिट जान लेनी जरूरी है। income tax डिपार्टमेंट ने एक ऐसी लिमिट डिफाइन कर दी है, अगर उससे ज्यादा आप FD करवा लेते हैं तो आप income tax की नजर में आ जाएंगे। तो क्या वो लिमिट है, मैं बात करना चाहूंगा ड्यूरिंग द फाइनेंशियल ईयर दोस्तों, पूरे वित्तीय वर्ष के अंदर आपको पता होगा फाइनेंशियल ईयर एक चार दो हजार चौबीस से मान लीजिए स्टार्ट हुआ है और इकतीस तीन दो हजार पच्चीस को खत्म होता है। इस पूरे के पूरे जो ड्यूरेशन को फाइनेंशियल ईयर बोलते हैं। अगर आपने दस लाख या उससे ज्यादा की FD करवाई है अदर देन कैश के अंदर, उसके अलावा इसका क्या मतलब हुआ दोस्तों, जैसे आपने सेविंग बैंक अकाउंट था आपका, उससे आपका पैसा कट गया और FD के अंदर चला गया, ये अदर देन कैश होता है। या आपने दो लाख रुपए की FD कराई जो कि कैश से करवाई, आप गए वहां पर काउंटर में पर्ची भरी और दो लाख की FD करवा ली, चाहे आपने बैंक में करवाई हो, पोस्ट ऑफिस में करवाई हो, कोऑपरेटिव बैंक के अंदर करवाई हो, तो या एक बार में करवाई हो या टुकड़ों टुकड़ों में करवाई हो। फॉर एग्जाम्पल आपने दो दो लाख रुपए की छह बार अगर FD करवा ली है तो ये बारह लाख की FD पूरे साल के अंदर हो गई है, तो ये भी रिपोर्टेबल ट्रांजेक्शन हो जाएगी। तो इसकी रिपोर्ट है income tax डिपार्टमेंट को चली जाएगी उस बैंकर के द्वारा जहां पर आपने FD की है। ये होता है स्पेसिफाइड फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन। ऐसी कोई ट्रांजेक्शन जो आपने करी है तो income tax डिपार्टमेंट ने बोल दिया है हमें इस ट्रांजेक्शन का पता होना चाहिए। अब income tax डिपार्टमेंट चेक करेगा आपने आईटीआर भरी है या नहीं भरी है, पिछले एक साल, दो साल, तीन साल, चार साल की आईटीआर वो आपकी चेक कर सकते हैं। अब देखा जाएगा दोस्तों आईटीआर फाइल्ड है या नहीं है। मैंने आपको बताया था अगर कहीं पर भी दस लाख से ज्यादा की FD हो जाती है तो आईटीआर का बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल आपका रहने वाला है। आईटीआर फाइल की है, if no, अगर आईटीआर नहीं भरी है तो डिपार्टमेंट आपको नोटिस भेजेगा सेक्शन 148 के अंदर। वो कब भेजेगा? तीन साल के अंदर असेसमेंट ईयर खत्म होने के बाद में। अब मैं बात करना चाहूंगा इकतीस तीन दो हजार चौबीस का जो साल खत्म हुआ था, इस साल का जो असेसमेंट ईयर था ये था चौबीस पच्चीस। अब चौबीस पच्चीस खत्म होने के बाद तीन साल तक, मतलब इकतीस तीन दो हजार अट्ठाईस तक आपको नोटिस आ सकता है अगर आपने दस लाख से ज्यादा की FD कराई थी और income tax की रिटर्न नहीं भरी थी, तो आपको income tax डिपार्टमेंट बोलेगा कि आपने उस साल की रिटर्न क्यों नहीं भरी, इतने रुपए की आपने FD कराई थी और ये जो पैसा आया था वो भी आप हमें बताएं। और आपको लगता है कि ये पैसा जो आपके पास आया था या आपने मदर फादर से किसी से गिफ्ट लिया था, आपने उधार लिया था या आपका खुद का पैसा था, पिछले सालों की आपने कोई भी कैपिटल आपके एक नंबर का पैसा था, तो आपको कोई टेंशन लेने की बात नहीं है। अगर आपको प्रॉपर सोर्स नहीं पता है, मान लो आप बता नहीं पा रहे हो कि ये पैसा आपके पास कहां से आया था, तो आपका ये अनएक्सप्लेन्ड इन्वेस्टमेंट, कि आपने ऐसी इन्वेस्टमेंट कर रखी है जो आपको खुद को नहीं पता है, तो उसके ऊपर हैवी टैक्स पेनल्टी इंटरेस्ट आपसे लगाया जा सकता है। तो मेक श्योर करें आप जब भी FD करवाएं इस लिमिट से नीचे ही आपको FD की अमाउंट रखनी है। इसके बाद में जो अगला सवाल दोस्तों फिर से किया जाएगा, आईटीआर फाइल्ड की है, Income है जो आईटीआर के हिसाब से आपकी एक्चुअल है। अब मान लीजिए एग्जाम्पल क्या होता है, आपने एक लाख रुपए की Income दिखा दी है और उस साल आपने दस लाख रुपए की FD करा ली है, तो ये कहां से जस्टिफिकेशन आपका हुआ है? तो आपकी FD की अमाउंट और Income की अमाउंट अगर मैच हो रही है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अगर FD करवाई है तीस लाख रुपए की, आईटीआर भरी आपने दो तीन लाख रुपए की, तो दिक्कत वाली बात है। Income tax डिपार्टमेंट फिर से आपका केस वन फोर्टी एट के अंदर खोल सकता है, सेक्शन एक सौ तैंतीस छह के अंदर आपसे इंक्वायरी कर सकता है और आपसे पूछ सकता है कि ये पैसा आपके पास कहां से आया था। अगर आप बता देते हैं ये पैसा तो मैंने उधारा लिया था, मुझे गिफ्ट मिला था या मेरा खुद का कैपिटल था पुराना, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अगर आप नहीं बता पाते हैं कि ये पैसा कहां से आया था, तो दोस्तों अनएक्सप्लेन्ड इन्वेस्टमेंट मान करके जो भी अमाउंट होगी उसके ऊपर आपको हैवी इंटरेस्ट पेनल्टी वो लगा सकते हैं। इसके बाद बात करते हैं दोस्तों, इफ प्रॉपर सोर्स है दस लाख से ज्यादा का, तो आपका सोर्स और जो दोस्तों आपका एक्सप्लेनेशन है वो आपको ध्यान रखना जरूरी है। दस लाख रुपए की लिमिट है, ये पर्टिकुलर एक बैंक के अंदर है, एक साल की है और एक पैन कार्ड की है। अगर घर में आपके चार पैन कार्ड है तो चारों व्यक्ति नौ नौ लाख रुपए की वह FD कराते हैं तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, income tax को सूचना नहीं जाएगी। हालांकि एक बात मैं आपकी और क्लियर कर दूं, एआईएस और टीआईएस के नाम के दो फॉर्म होते हैं। इसके अंदर आपने जितना भी FD का ब्याज कमाया वो यहाँ पे बोल जाएगा। अब फॉर एग्जाम्पल अगर आपने नौ लाख रुपए की FD कराई है और उसमें छह परसेंट का आपको इंटरेस्ट मिलता है तो चौपन हजार रुपए आपको इंटरेस्ट एक साल का मिल जाएगा। तो income tax डिपार्टमेंट वाले इतने मूर्ख भी नहीं है कि उन्हें पता नहीं लगेगा, तो इंटरेस्ट के हिसाब से भी वो आपका कैलकुलेट कर सकते हैं, लेकिन डायरेक्ट रिपोर्टिंग FD की वहां पे नहीं जाएगी। अब आपने दोस्तों मान लीजिए एचडीएफसी में नौ लाख की FD कराई, पीएनबी में नौ लाख की कराई और पोस्ट ऑफिस में नौ लाख की कराई। हालांकि नौ तीन सत्ताईस लाख रुपए की FD हो गई है, लेकिन तीनों ही तीनों बैंकों की ये जो लिमिट है आपने क्रॉस नहीं की है, तो ये तीनों ही बैंक income tax डिपार्टमेंट को सूचना नहीं देंगे। और वहीं पर अगर आपने एक FD तीस लाख की करा दी या आपने ग्यारह लाख रुपए की करा दी, तो वो वाला बैंक income tax डिपार्टमेंट को सूचना दे देगा कि इस व्यक्ति ने इतने रुपए की FD कराई है। अब income tax डिपार्टमेंट जाने और आप जानो, उस बैंक की रिस्पॉन्सिबिलिटी पूरी हो गई। यहाँ पे रोल आता है आईटीआर का। मैंने आपको बताया अगर आपकी आईटीआर फाइल है और बढ़िया से भर रखी है तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है। अगर आपने आईटीआर ही नहीं भरी है दोस्तों तो आपको एक सौ एक परसेंट नॉन फाइलिंग का नोटिस आने वाला है, जहां पे आपसे सेक्शन वन फोर्टी एट के अंदर काफी सारी चीजें पूछी जा सकती है। तो एज पर रूल नंबर वन, आपने दस लाख से ज्यादा की FD ऑनलाइन नहीं बनानी है, दो लाख से ज्यादा की FD कैश में नहीं बनानी है। पिछले साल कोई FD थी दोस्तों वो इस साल रिन्यू कर रहे हैं तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। पिछले साल की रिन्यू कर रहे हो और इस साल की FD के अंदर अगर आपने नौ लाख रुपए और ऐड किए तो भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। न्यू आठ नौ लाख की FD है, रिपोर्टिंग नहीं जाएगी। और दोस्तों नई FD करवाई आपने ग्यारह लाख रुपए की तो रिपोर्टिंग जाएगी। और एक बात मैं बताना चाहूंगा, कोई आपकी नौ लाख रुपए की FD थी वो आपने रिन्यू करवाई तो रिन्यू करवाने की कोई सूचना नहीं जाती। आपने सोचा मेरे पास दो लाख रुपए और पड़े हैं तो मैं नौ की जगह ग्यारह लाख की FD करा देता हूं, तो ये रिन्यूअल अगर एनहांस करके बढ़ा करके कराई है तो ये रिपोर्टेबल ट्रांजेक्शन हो जाएगी। इसकी सूचना income tax डिपार्टमेंट को चले जाने वाली है। इसके बाद में दोस्तों दूसरा income tax और FD से रिलेटेड एक इंपॉर्टेंट रूल है सेक्शन एटी सी। एटी सी के अंदर आपको पता होगा दोस्तों, अगर आपने एलआईसी करवानी है, अगर आपने ट्यूशन फीस बच्चों की भरनी है, अगर आपने किसी भी तरह की इन्वेस्टमेंट और खर्चे करने हैं तो आपको डेढ़ लाख रुपए तक का income tax का सेक्शन एटी सी बोलता है, आपको छूट मिल जाएगी। चाहे आप बैंक के अंदर FD कराते हैं चाहे पोस्ट ऑफिस में कराते हैं, लेकिन ये FD आपको पांच साल तक रखनी पड़ेगी। अगर इस FD को पहले तुड़वा देते हो तो जिस साल आपने FD तुड़वाई है उस साल की इनकम में ये जुड़ जाएगी। और जो आपको एटीसी की छूट मिलेगी दोस्तों, ये वन टाइम मिलने वाली है, एक ही साल मिलेगी जिस साल आपने ये FD करवाई है। और इसका जो इंटरेस्ट मिलेगा वो भी इनकम फ्रॉम अदर सोर्स में टैक्स स्लैब के हिसाब से आपका टैक्सेबल हो जाएगा। और ये छूट सिर्फ और सिर्फ आपको ओल्ड टैक्स रिजाइम में मिलने वाली है। फॉर एग्जाम्पल दोस्तों 2024 में आपने डेढ़ लाख की FD कराई तो छूट ले सकते हो, पच्चीस में भी डेढ़ लाख की FD कराई तो फिर से छूट ले सकते हो, छब्बीस में भी कराई तो डेढ़ लाख की छूट ले सकते हो। लेकिन मैं एग्जाम्पल देना चाहूंगा दोस्तों, आपने दो हज़ार चौबीस के अंदर पांच लाख की FD कराई है तो आपको डेढ़ लाख की छूट मिलेगी, बाकी का साढ़े तीन लाख रुपए आपका लैप्स हो जाएगा, इसकी छूट आपको नहीं मिलेगी। और जो टोटल इनकम होगी उसके ऊपर आपको FD के ऊपर टैक्स भी आपके टैक्स स्लैब के हिसाब से देना पड़ जाएगा। तो आप हर साल एटीसी की छूट दोस्तों यहाँ पे ले सकते हैं। इसके अलावा आपको क्या करना है, रूल नंबर तीन के बारे में हम बात करेंगे, TDS tax deducted at source. TDS दोस्तों इनकम टैक्स की चोरी को रोकने के लिए काफी महत्वपूर्ण ही रूल अदा करता है। आपने अगर कोई इंटरेस्ट कमाया तो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को कैसे पता कि आप इसको अपनी आईटीआर में दिखाओगे या नहीं दिखाओगे, आप छुपा लोगे, तो बैंक की रिस्पॉन्सिबिलिटी लगा दी है। अगर आप एक लिमिट से ज्यादा किसी व्यक्ति को ब्याज देते हैं, FD हो किसी भी बैंक में, पोस्ट ऑफिस में, और आपको जो इंटरेस्ट है दोस्तों वो क्वार्टरली मिलता है। एग्जाम्पल के तौर पर अगर आपने पांच साल की FD करा रखी है पोस्ट ऑफिस में तो साढ़े सात परसेंट ब्याज मिलेगा, और एक लिमिट से क्रॉस कर जाता है तो इनकम टैक्स का सेक्शन एक सौ चौरानवे ए बोलता है दस परसेंट के हिसाब से आपका टीडीएस काट के आपको पैसा मिलेगा। अगर आप एक नॉन सीनियर सिटीजन है, मतलब साठ साल से कम है, तो चालीस हजार रुपए पूरे साल में एक बैंक के अंदर एक पैन कार्ड में एक व्यक्ति की एक साल के अंदर अगर इंटरेस्ट आ जाता है, और सीनियर सिटीजन है अगर आप साठ साल से ज्यादा है तो पचास हजार रुपए से ज्यादा का अगर आपको दोस्तों इंटरेस्ट मिलता है तो ये इंटरेस्ट आपकी इनकम में जुड़ जाएगा। जुड़ तो जाएगा, लेकिन बैंक वाले बोलते हैं कि हम आपका दस परसेंट टीडीएस काट लेंगे अगर आपने पैन कार्ड सबमिट किया है। अगर आपने पैन कार्ड सबमिट नहीं किया है तो बीस परसेंट टीडीएस आपका काट लेंगे, चाहे बैंक हो, चाहे पोस्ट ऑफिस हो, चाहे कोऑपरेटिव सोसाइटी हो। तो फॉर एग्जाम्पल दोस्तों अगर आपको एक ऐसी FD थी जिसपे साठ हजार रुपए का ब्याज मिला तो इसका दस परसेंट जो FD था आपका वो छह हजार रुपए आपका काट लिया जाएगा और आपकी FD के अंदर चौपन हजार रुपए जमा हो जाएगा। बाकी का जो छह हजार रुपए था ये आपके फॉर्म छब्बीस एस के अंदर शो हो जाएगा। तो अगर आपने फॉर एग्जाम्पल दोस्तों बैंक के अंदर FD करानी है तो इस हिसाब से FD कराएं कि आपकी जो टीडीएस नहीं कटवाना चाहते अगर आप, तो कम अमाउंट की आपको ब्याज इतना आए उतने रुपए की FD कराएं। सपोज करो आपने पांच लाख रुपए की FD कराई है और वहां पे आठ परसेंट ब्याज मिलता है तो आठ पंचालीस हजार रुपए मिलेगा, तो आपका टीडीएस नहीं कटेगा। अगर आप एक सीनियर सिटीजन है, छह लाख रुपए की FD कराई है और आठ परसेंट आठ सी अड़तालीस, यहाँ पे भी अड़तालीस हजार रुपए आपका ब्याज मिलता है तो पचास हजार से कम है, टीडीएस नहीं कटेगा। तो इन्वेस्ट करना है अगर आपने बीस लाख रुपए तो अलग अलग बैंकों में करेंगे तो आपका टीडीएस नहीं काटा जाएगा। अब बात कर लेते हैं दोस्तों फॉर्म नंबर चार। रूल नंबर जो चार है हमारा, ये बोलता है फॉर्म पंद्रह जी और पंद्रह एच। ये एक रिक्वेस्ट होती है दोस्तों, ये बोलती है कि मेरा टीडीएस ना काटा जाए। अगर बैंक में, पोस्ट ऑफिस में, कोऑपरेटिव बैंक में आपका टीडीएस दस परसेंट कट रहा है, अगर आपकी इंटरेस्ट की इनकम चालीस हजार पचास हजार से ज्यादा है तो बैंक ने टीडीएस काट लिया, अगर लिमिट क्रॉस हो गई है तो आप क्या करेंगे, अगर आपकी उम्र साठ साल से कम है तो आप फॉर्म पंद्रह जी मतलब ये छोटा है तो छोटे व्यक्ति के लिए, और पंद्रह एच, एच बड़ा है तो साठ साल से ऊपर वालों के लिए ये फॉर्म आपको बैंक में जमा कराना पड़ेगा। ये सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म है, ये बोलता है कि मेरी Income बेसिक एग्जम्पशन लिमिट से कम है, ओल्ड में ढाई लाख और न्यू में तीन लाख से अगर आपकी Income कम है तो आपको आईटीआर भरनी मैंडेटरी नहीं है। आईटीआर भरनी नहीं है तो फिर हमारा टीडीएस क्यों काटा जाएगा और हमें ये टीडीएस वापस भी नहीं लेना है क्योंकि हमने आईटीआर भी नहीं भरनी है। तो इस तरह से दोस्तों फॉर्म पंद्रह जी और पंद्रह एच आप भर सकते हैं। ये सिर्फ और सिर्फ रेजिडेंट इंडिविजुअल भर सकते हैं, एनआरआई के लिए अलाउ नहीं है। पंद्रह जी मैंने बताया नॉन सीनियर सिटीजन, पंद्रह एच जो होता है दोस्तों ये साठ साल से ज्यादा वाले व्यक्ति के लिए ये एक रिक्वेस्ट है। बैंक को बोला जाता है कि मेरा टीडीएस ना काटा जाए। और दोस्तों ये आपको साल के स्टार्टिंग में ही दे देना है क्योंकि आपका अप्रैल के अंदर कटा हुआ टीडीएस सात मई तक income tax डिपार्टमेंट में जमा हो जाता है। तो इस तरह से जितना जल्दी दे देंगे उतना ही आपका टीडीएस कटने की संभावना कम हो जाएगी। अगर दोस्तों रूल नंबर पांच कहता है आपने फॉर्म पंद्रह और जी एच जमा नहीं करवाया है तो बैंक आपका टीडीएस काटेगा। बैंक ने टीडीएस काट लिया तो आपको वो वापस नहीं दे सकता। एक बार टीडीएस कट गया तो income tax के खजाने में जमा हो जाएगा। टीडीएस डिडक्ट हो गया है और डिपॉजिट हो गया है तो आपको क्या करना पड़ेगा, आईटीआर income tax रिटर्न भरनी पड़ेगी। मैंने आपको फिर से बताया एक चार चौबीस से लेकर के इकतीस तीन दो हजार पच्चीस को अगर आपका कोई भी टीडीएस किसी ने भी काटा था तो ये टीडीएस कटने के बाद आपको जून या जुलाई दो हजार पच्चीस में आईटीआर भरनी पड़ेगी, क्योंकि आपने या तो फॉर्म पंद्रह जी एच दिया नहीं या दिया था आपकी Income ज्यादा हो गई थी, तो no TDS on interest shall be get on after year. इसके बाद में दोस्तों सेक्शन एटी टी टी ए और टी टी बी भी काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। मैं सबसे पहले आपको बता दूं एटी टी टी ए तो सिर्फ और सिर्फ सेविंग की इंटरेस्ट की बात करता है, ये मेथड ऑफ अकाउंटिंग पे डिपेंड करता है। आपको पता होगा एक बार आपने FD कराई, सपोज करो पांच साल की आपने FD करा ली है तो आपको जो इंटरेस्ट है वो हर तीन तीन महीने में मिलता रहता है, लेकिन आपको जो पैसा मिलेगा जब FD क्लोज हो जाएगी, पांच साल के बाद मैच्योर हो जाएगी, जब आपको वो अमाउंट मिलने वाली है। तो ये क्या कहती है, अगर आपको तीन तीन महीने में इंटरेस्ट मिल रहा है और उसी को आप Income मानते हैं तो ये आपकी एक्यूरल बेसिस पर अकाउंटिंग हो गई, और जब आपको ये पैसा मिलता है वो कैश बेसिस पर अकाउंटिंग हो गई है। एक्यूरल का मतलब होता है इंटरेस्ट क्लेम करेंगे छब्बीस एस के हिसाब से, इंटरेस्ट सर्टिफिकेट के हिसाब से। तो दोस्तों एटी टी टी ए बोलता है इंडिविजुअल एच जिसकी उम्र साठ साल से कम है, सेविंग पे ब्याज पर आपको दस हजार रुपए की छूट मिल जाएगी। हालांकि ये एटी टी टी ए हमारे FD के ऊपर रिलेवेंट नहीं है, तो वहीं पर हम बात करेंगे सेक्शन एटी टी टी बी के बारे में। ये साठ साल से ज्यादा वाले व्यक्तियों के लिए अवेलेबल है। FD के ऊपर और सेविंग के ब्याज के ऊपर जितनी भी आपने कमाई करी है दोस्तों उसमें पचास हजार रुपए तक की छूट आपको मिल जाएगी, क्योंकि आपने जो कमाई करी है वो एक्यूरल बेसिस पर आप दिखा रहे हैं। और कैश मेथड पर दिखाते हैं तो मैंने आपको बताया था सिर्फ और सिर्फ मैच्योरिटी पे ही आपको उस इंटरेस्ट की Income को दिखाना है और एक बार ही आपको पचास हजार की छूट मिलेगी। और एक्यूरल बेसिस पे दोस्तों हर महीने हर साल आपको पचास पचास हजार रुपए की छूट मिल जाएगी। फॉर एग्जाम्पल पांच साल की FD है और आपको पांच पचास पचास हजार रुपए का ब्याज आ रहा है तो ढाई लाख रुपए की तो आप सेक्शन एटी टी टी बी के अंदर भी छूट ले सकते हैं। लेकिन ध्यान रहे income tax के जो ओल्ड टैक्स रिजाइम में ही आपको ये छूट मिलेगी, न्यू टैक्स रिजाइम में आपको ये छूट नहीं मिलने वाली है। अब इंश्योरेंस आपको पता होगा दोस्तों, सेफ्टी एक बड़ा ही इशू होता है। आपको पता होगा income tax डिपार्टमेंट ने आपको जो पैसा लगाते हो आप कहीं पर भी तो उसके ऊपर Income आपसे मांग लेता है, लेकिन क्या आपका ये पैसा सेफ है, सिक्योर है? अगर वो आपका बैंक डूब जाता है, मिस हैपनिंग हो जाती है या वो दिवालिया हो जाता है तो रिस्क वहां पे रहता है। चाहे पोस्ट ऑफिस में करवाएं, चाहे बैंक में कराएं, किसी भी बैंक में कराएं, डी एक संस्था है जो आपको इंश्योरेंस देती है। वैसे तो ये गवर्नमेंट की संस्था है, लेकिन ये थर्ड पार्टी संस्था है जो आपको बोलती है कि आप पांच पांच लाख रुपए पर बैंक में आपको हम सिक्योरिटी दे देंगे। फॉर एग्जाम्पल अगर आपने तीस लाख रुपए की FD करानी है और आपने एक बैंक में करा रखी है और वो बैंक डूब जाता है तो आपका तीस लाख रुपए डूब जाएगा। लेकिन वहीं पर अगर आपने छह बैंकों में अलग अलग FD करा रखी है, चाहे आपका ये प्राइवेट बैंक हो चाहे आपका ये गवर्नमेंट बैंक हो, और ये छहों के छहों बैंक अगर डूब जाते हैं, वैसे तो इतना होता नहीं है ऐसा कुछ, अगर आपका ऐसा बैंक डूब भी जाता है तो तीस के तीस लाख रुपए आपके सेफ और सिक्योर रहते हैं। तो आपको भी इस पांच लाख रुपए पर बैंक की लिमिट का फायदा उठाना है। हालांकि अगर आपके कोई सेविंग में पैसा पड़ा है, अगर आपके FD में कोई पैसा पड़ा है, अगर आपके आरडी में पैसा पड़ा है, अगर आपका कोई इंटरेस्ट सिक्योर्ड हो गया है, अगर आपका करंट अकाउंट है, ये सारे मिलाकर के पांच लाख रुपए पर बैंक की आपको ये लिमिट है दी जाती है। इसके बाद में टैक्स FD पर कैसे देना पड़ता है, ये भी काफी इंपॉर्टेंट है। आपने कमाई तो कर ली, इंटरेस्ट तो कमा लिया, लेकिन इसके ऊपर टैक्स कैसे देना है आपको? तो दोस्तों आपके टैक्स स्लैब के हिसाब से देना पड़ेगा। ओल्ड और न्यू दो तरह के स्लैब होते हैं। Income फ्रॉम अदर सोर्स में आपका ये जुड़ जाएगा। अगर आप न्यू टैक्स रिजाइम में जाते हैं और आपकी FD का इंटरेस्ट और बाकी सारी इनकम मिलाकर के सात लाख रुपए तक है, और क्योंकि ये सारी की सारी नॉर्मल इनकम अगर आपकी है, कोई भी स्पेशल इनकम नहीं है, जैसे कि lottery, crypto, dream eleven, long term, short term capital gain, तो आपको अलग रूल रहेंगे। अदरवाइज सात लाख रुपए तक इनकम पर कोई भी टैक्स नहीं देना है अगर आपकी नॉर्मल इनकम है। वहीं पर दोस्तों न्यू टैक्स रिजाइम में अगर आपकी इनकम पंद्रह लाख से ज्यादा है या ओल्ड में दस लाख से ज्यादा है तो आपको पता होगा टैक्स स्लैब तीस रेट हो जाता है। तो हो सकता है आपको FD में तीस परसेंट भी टैक्स देना पड़े, हो सकता है आपको FD में जीरो परसेंट भी टैक्स देना पड़ जाए। क्या आप आईटीआर हमें भरनी पड़ेगी, हमने FD करवा रखी थी एक बैंक के अंदर, तो ये भी एक काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफी सारे लोग कंफ्यूज रहते हैं। बेसिक एग्जम्पशन लिमिट से अगर आपकी इनकम क्रॉस कर जाती है, अगर FD का इंटरेस्ट है और कोई भी अदर इंटरेस्ट आपका आ रहा है, ये सारे के सारे मिला करके अगर आपकी इनकम ढाई लाख से ज्यादा चली जाती है, ओल्ड रिजाइम में तीन लाख से ज्यादा चली जाती है अगर आपकी उम्र साठ साल से ज्यादा है, पांच लाख से ज्यादा चली जाती है अगर आपकी उम्र अस्सी साल से ज्यादा है, तो आईटीआर भरनी जरूरी है। और वहीं पर अगर आप न्यू टैक्स रिजाइम में जाते हैं तो तीन लाख रुपए से ज्यादा आपकी इनकम चली जाती है, तो दोस्तों आपको आईटीआर भरनी जरूरी है, नहीं तो आपको नॉन फाइलिंग का नोटिस आ सकता है। एक तो इनकम की बात होगी, और अगर आपने दस लाख से ज्यादा की FD करा रखी है तो भी हम आपको रिकमेंड करेंगे कि आप अपनी आईटीआर जरूर भरें, नहीं तो सेक्शन 148 के अंदर आपको नोटिस भेज के उस सोर्स पूछा जाएगा। इससे अच्छा तो आप अपनी आईटीआर भर देंगे तो आपको दिक्कत नहीं आएगी। एक और लास्ट इंपॉर्टेंट दोस्तों पॉइंट मैं आपको बताना चाहूंगा, जो भी आपको इंटरेस्ट मिलता है, हर बैंक का एक इंटरेस्ट का चार्ट होता है, इस चार्ट के हिसाब से आपको ब्याज दिया जाता है कि इतने दिन की कराओगे तो इतना मिलेगा, इतने दिन की कराओगे तो इतना मिलेगा। तो आपको FD कराने से पहले इस टेन्योर के चार्ट को जरूर देख लेना है, जहां पर हायर ज्यादा से ज्यादा रिटर्न आपको मिल रहा है वहीं पर ही आपको FD करानी है। मैं स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के एक चार्ट की आपको दोस्तों एग्जाम्पल देना चाहूंगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं, अगर आपने सात दिन से पैंतालीस दिन की FD कराई है तो आपको साढ़े तीन परसेंट का ब्याज मिलेगा। अगर पैंतालीस दिन की जगह छियालीस दिन करा ली, अगर आपने एक दिन भी ज्यादा FD करा ली तो आपको साढ़े पांच परसेंट का इंटरेस्ट मिलने वाला है। मतलब अगर आप एक दिन भी ज्यादा FD कराते हैं तो दो परसेंट का ब्याज आपको मिलने वाला है। और उसी तरह से दोस्तों आप ये देख सकते हैं, दो साल से तीन साल है और तीन साल से अगर एक दिन भी ऊपर FD कराते हो तो सेवन पॉइंट फाइव है, और जहां पहले आपको सेवन मिल रहा था तो पॉइंट सेवन फाइव का आपको ज्यादा रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलने वाला है। और यहाँ पे अगर पांच साल से ज्यादा की FD कराते हो तो आपका ब्याज घट रहा है। तो इस तरह से हर बैंक का ये चार्ट आपको उनकी वेबसाइट पर जाकर के मिल जाएगा, आप गूगल पर भी लिख देंगे तो भी आपको पता लग जाएगा, ताकि आपका ज्यादा से ज्यादा इंटरेस्ट जहां पर मिल रहा हो वहीं पर ही आपको FD करानी है। आशा करते हैं दोस्तों वीडियो अच्छी लगी होगी तो इसे लाइक करें, अभी तक हमें सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज कर लें, क्योंकि इस तरह की income tax, GST, personal finance से रिलेटेड बहुत सारी वीडियो हम आपके लिए लाते रहते हैं। इस वीडियो को उन सभी लोगों में शेयर करें जिन्हें FD करवानी है और थोड़े से डाउट हो रहे थे। कोई भी डाउट क्वेरी क्वेश्चन आपका रह जाता है तो कमेंट करके बताएं। ये वीडियो अच्छी लगी हो या बुरी लगी हो वो भी आप कमेंट करके जरूर बताएं ताकि हमारा हौसला बढ़ जाए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।